Hey guys, welcome to SUCCESS DILIP। मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो बात करेंगे DFCCIL की तरफ से जो वैकेंसीज आई है उसकी सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न को लेकर। आप सबको पता है DFCCIL जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे लीड करते हैं, यहाँ से वेरियस पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आउट की गई है। हज़ार पोस्ट से भी ज़्यादा वैकेंसीज यहाँ पर आउट की गई है गाइस, जिससे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेट अपॉर्चुनिटी है इस पेंडेमिक में, बम्पर भर्ती आ चुकी है रेलवे में, तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। आपको पता है मैं इसकी डिटेल्स वाली वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा। क्या eligibility criteria, selection process, application process क्या होने वाला है, टोटली मैंने उस वीडियो में बताया। डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक आपको दे दिया गया है, जाकर देख लीजिए। अदरवाइज इसकी जो ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करनी है इसकी भी वीडियो डिस्क्रिप्शन में पड़ी है, तो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए फाइनली स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में। आज हम डिस्कस करेंगे इनका जो सिलेबस क्या रहने वाला है एंड एग्जाम पैटर्न क्या होगा और किस हिसाब से आपको प्रिपरेशन यानी कि तैयारी करनी चाहिए, एग्जाम्स कब तक होंगे आपके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं बताना चाहता हूं, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को हमारा ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दें, ताकि इसी तरह जो लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आपको दी जाती है आपको नोटिफिकेशन के जरिए पल पल मिलती रहे। तो गाइस ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, मैं थोड़ा एक नज़र इस पे भी डाल देता हूँ, कई सारे कैंडिडेट न्यू होंगे। इसकी जो फॉर्म है 24 अप्रैल से लेकर 23 मई के बीच इसका जो फॉर्म फिल कर सकते हैं। एग्जाम डेट अभी दिमाग में बैठा लीजिएगा कि जो आपको ऑनलाइन सीबीटी होने वाली है, जो टेंटेटिव डेट रखी गई है होपफुली वो जून जो 2021 को रखी गई है। DFCCIL है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ज़रूर है, लेकिन ये आरआरबी या फिर आरआरसी नहीं है। गाइस जब ये बोलती है एग्जाम्स कंडक्ट करा देती है, बिकॉज ये अभी कोविड नाइन्टीन के कारण हो सके इसकी भी टाइमिंग थोड़ी सी डिले हो, लेकिन एग्ज़ाम जल्द से जल्द करा लेगी। तो आप ज़रूर एकदम हंड्रेड परसेंट की लेवल की आप तैयारी ज़रूर करें। ये सब पोस्ट की डिटेल्स है जो कि ऑलरेडी मैंने सेपरेट वीडियो में बनाया है, तो ये चीज़ें यहाँ पर बोलने से कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि ज़्यादा यहाँ पर वीडियो लेंथ जो है वो बड़ी हो जाएगी। तो फाइनली आ जाते हैं हम exam pattern and selection process को लेकर। तो सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा सबका यहाँ पर एग्जाम्स होगा, हर एक कैंडिडेट का अलग अलग पोस्ट वाइज एग्जाम्स की डिक्लेरेशन यहाँ पर दी गई है टेबल वाइज, जो कि मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले यहाँ पे पोस्ट की नेम दी गई है, यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि जो कि सीबीटी होगी वो सीबीटी आप देख सकते हैं किसकी सीबीटी होने वाली है। देन आपकी एक कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट ली जाएगी जिसे हम सीबीएटी के नाम से जानते हैं। ये सभी सब्जेक्ट के नहीं होगा, किसी एक सब्जेक्ट की होने वाली, आप देख सकते हैं कोई कोई सब्जेक्ट की। उसके बाद डायरेक्टली आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ये दोनों एग्जामिनेशन के बाद। देन एग्जामिनेशन के बाद जैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती उसकी उसी दिन आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू कई सारी पोस्टें की होगी और मैं बता रहा हूँ किसकी होगी। उसके बाद इंटरव्यू खत्म होने के बाद आपकी मेडिकल टेस्ट होगी, जो कि सभी की मेडिकल टेस्ट होगी।
अब यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट वाइज अपना पोस्ट आप कौन से पोस्ट के लिए एलिजिबल है उसके हिसाब से चेक कर सकते हैं। जैसे कि मैं बता दूं सीबीटी जो होगा सभी का होगा, सबके लिए अलग-अलग लेवल की एग्जामिनेशन तैयार होगी, ध्यान रखिएगा। आईटीआई के लिए, डिप्लोमा के लिए एंड ग्रेजुएट के लिए अलग-अलग लेवल की एग्जाम्स होगी आपकी, लेकिन ऑनलाइन सीबीटी जो होगी फर्स्ट स्टेज वो सभी की होगी। Then आ जाती है आपके लिए सेकंड स्टेज जो कि कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट ली जाएगी। उसमें सिर्फ एक ही यहाँ पर पोस्ट के लिए लिया जाएगा जो कि है एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन एंड बीडी के लिए, जो कि डिप्लोमा होल्डर यहाँ पर मांगा गया है, तो उनका लिए एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। उसके बाद करें एप्टीट्यूड टेस्ट आप पास कर जाते हैं तो आपको सीधा आपको डीवी के लिए बुलाया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो सबका होगा, होपफुली पता होगा इतना। उसके बाद इंटरव्यू बात करें, इंटरव्यू किस किस पोस्ट होगा, तो जूनियर मैनेजर के लिए जितने भी कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं ये तीनों पोस्ट के लिए, चाहे वो सिविल हो, ऑपरेशन वाले हो या फिर मैकेनिकल वाले, तीनों की इंटरव्यू होगी आपकी, यानी कि जूनियर मैनेजर की इंटरव्यू होगी। अदर सारी पोस्ट के लिए किसी के लिए भी इंटरव्यू नहीं होने वाली है। उसके बाद सभी कैंडिडेट सभी पोस्टें के लिए आपकी जो भी पोस्ट आउट की गई है सबके लिए यहाँ पर मेडिकल टेस्ट होगा, ये कंपलसरी है। बात करें पहले अब सीबीटी की, तो सीबीटी जो होगी ऑनलाइन मोड होगी, आपको पता है, और ये दो घंटे की टाइम ड्यूरेशन होगी आपको दिया जाए। क्वेश्चन की मैं डिस्कस करूं तो 120 क्वेश्चन यानी कि 120 क्वेश्चन आपको पूछे जाने वाले हैं और सिलेबस में बता रहा हूं नीचे। इसमें मैं बात करूं तो बाइलिंगुअल लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगी। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रखी गई है, जैसे कि वन फोर्थ की होगी नेगेटिव मार्किंग। अगर आप एक प्रश्न गलती करते हैं तो आपको वन बाय फोर्थ जो है वो नंबर आपके काटे जाएंगे करेक्शन के। नेक्स्ट अब बात करें क्वालिफिकेशन मार्क्स यहाँ पर जो कि रिटन टेस्ट की ली गई है, 40% जनरल के लिए रखा गया है, S T S C O B C के लिए यहाँ पर एन सी एल और ई डब्ल्यू एस के लिए 25%, अगर एस टी हैं उनके लिए भी ट्वेंटी जो है यहाँ पर 30% रखा गया है, 30% ध्यान रखिएगा। 40% जनरल के लिए, 30% S T O B C N C L के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए, एंड जो आपका एस टी के लिए वो आपका twenty percent, twenty five percent यहाँ पर रखा गया मार्क्स। तो इसका मतलब ये नहीं है इतना मार्क्स आने पर आपकी जो पास कर जाओगे, ऐसे नहीं, वहाँ पे कट ऑफ यहाँ पे पार करना पड़ता है, होपफुली पता होगा। और जिन भी कैंडिडेट का यहाँ पर कंप्यूटर एप्टीट्यूड टेस्ट होगा उनका यहाँ पर जो एप्टीट्यूड टेस्ट होगा ये फिर सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स का होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे बताया जा रहा है 42 मार्क्स, यानी कि जो टी स्कोर होगी आपकी 40, सभी कैंडिडेट के लिए 42 मार्क्स यहाँ पर लाना जो है वो कंपलसरी है, तभी जो है आप पास कर पाओगे। चलिए अब फाइनली हम बात करते हैं सिलेबस की। तो सिलेबस हम टोटल सभी कैंडिडेट का आपको पता चल चुका है कि 120 क्वेश्चन सीबीटी वन में पूछे जाएंगे। अलग-अलग जितने भी पोस्ट आउट की गई है सबकी सिलेबस में बताने जा रहा हूं, तो ज़रा पैशन से इस वीडियो को देखिएगा। सबसे पहला पोस्ट निकल के आता है जूनियर मैनेजर सिविल के लिए। तो इसमें पार्ट वन, दो पार्ट होंगे। पार्ट वन में 24 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, general knowledge, general aptitude and reasoning से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट होगा आपका पार्ट टू, जिसमें छियानवे क्वेश्चन पूछा जाएगा। और इंजीनियरिंग आपकी जो मैकेनिकल से रिलेटेड, आपकी जो ब्रांचेस से रिलेटेड है, उस तरह की क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे। आप यहाँ पर सिलेबस देख सकते हैं आपके अनुसार यहाँ पर। नेक्स्ट आती है junior manager operation and BD के लिए।
और ये पोस्ट कोड बताया गया है। इसमें भी बिल्कुल पार्ट वन पार्ट टू होगा। पार्ट वन में चौबीस क्वेश्चन होंगे, जिसमें से जनरल नॉलेज, जनरल एप्टीट्यूड और रीजनिंग पूछा जाएगा। 96 क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे पार्ट टू में, वो भी आपके ब्रांचेस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्या क्या पूछे जाएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं इंजीनियरिंग वाले। नेक्स्ट है मैकेनिकल में भी सेम प्रोसेस होगा। पहला आपको जनरल को नॉलेज, जनरल एप्टीट्यूड, जो रीजनिंग पूछे जाएंगे चौबीस क्वेश्चन, उसके बाद छियानवे जो क्वेश्चन होंगे आपके ब्रांच से रिलेटेड होगी। अब आ जाती है एग्जीक्यूटिव के लिए, एग्जीक्यूटिव सिविल के लिए सेम मैं बताने जा रहा हूँ, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन होगी, जनरल नॉलेज, जनरल एप्टीट्यूड और रीजनिंग। यानी कि जनरल नॉलेज आपको जीके पूछा जाएगा, मैथ पूछा जाएगा और रीजनिंग पूछा जाएगा। उसके बाद छियानवे क्वेश्चन जो आपका पार्ट टू होगा वो आपके मटेरियल से रिलेटेड, यानी कि आपके ब्रांचेस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देख सकते हैं ड्राइंग वगैरह से आएगी, कंस्ट्रक्शन से पूछेगी, सर्वेइंग होगी, strength and material, structural design से पूछे जाएगी यहाँ गाइस। नेक्स्ट आ जाती है बिल्कुल इलेक्ट्रिकल में, तो सेम प्रोसेस सब में होगा, आपके ब्रांच से रिलेटेड छियानवे क्वेश्चन और चौबीस क्वेश्चन जो पूछा जाएगा जनरल नॉलेज, जनरल एप्टीट्यूड और रीजनिंग। होपफुली आपको पता चल गया होगा डिप्लोमा वालों के लिए एग्जीक्यूटिव सिग्नल एंड टेलीकॉम सब प्रोसेस सेम होगा। नेक्स्ट यहाँ पे आ जाती है आप सबके लिए एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन एंड बीडी के लिए, तो यहाँ पर ऑपरेशन एंड बीडी के लिए जो पोस्ट कोड चौबीस होगी वो टोटली एक सौ बीस क्वेश्चन आपके यहाँ पर जो पूछे जाने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। और इसमें जो क्वेश्चन होगी वो general knowledge, logical reasoning, numerical ability, general science, history of Indian railway, Indian railway की हिस्ट्री यहाँ पर पूछी जाएगी N D N D F C C I L की। तो काफ़ी यहाँ पर जो बड़ा सिलेबस है आपका इकोनॉमिक्स एंड मार्केटिंग के लिए, उसके बाद कस्टमर रिलेशन की भी क्वेश्चन आने वाले हैं executive operation and BD के लिए, और इसका जो है आपका एप्टीट्यूड टेस्ट भी होने वाला है यहाँ पर। बाकी बात लगभग आपकी एग्जीक्यूटिव जितने भी है मैकेनिकल का सेम होगा और इलेक्ट्रिकल का यहाँ पर आप देख सकते हैं मैकेनिकल की जो भी है एग्जीक्यूटिव के लिए, जैसा कि चौबीस क्वेश्चन, छियानवे क्वेश्चन दो पार्ट में होगी। अब फाइनली आ जाते हैं हम आईटीआई वाले कैंडिडेट के लिए, तो अब ज़रा ध्यान से सुनिएगा। जूनियर एग्जीक्यूटिव की आपकी पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल में आप अप्लाई करते हैं तो आपको पार्ट वन और पार्ट टू दो पार्ट होंगे। पार्ट वन में साठ क्वेश्चन, पार्ट टू में भी साठ क्वेश्चन। पार्ट वन में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे general knowledge, numerical ability, general aptitude और रीजनिंग, यानी कि आपके पास जीके पूछे जाएगी, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथ ही पूछा जाएगा, मैथ दो पार्ट की, और उसके बाद रीजनिंग यहाँ पे पूछा जाएगी। नेक्स्ट आपको पार्ट टू सिक्सटी क्वेश्चन होंगे, तो सिक्सटी क्वेश्चन आपके फील्ड से रिलेटेड होगी, जैसे कि इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रिकल सर्किट एंड फील्ड से होगी, signal and system, electrical machines, power system, control system, electrical and electronic mensuration, इसके रिलेटेड यहाँ पर जो क्वेश्चन है यहाँ पर आपको पूछे जाने वाले। अब नेक्स्ट आ जाती है जूनियर एग्जीक्यूटिव, यहाँ पे सिग्नल एंड टेलीकॉम में सिक्सटी क्वेश्चन जो ऊपर पार्ट वन पूछा जाएगा सभी में सेम होगा। पार्ट टू आपका सिक्सटी टू क्वेश्चन होगा, इसमें भी आप देख सकते हैं अलग अलग लेकर यहाँ पर जो सिलेबस रखा गया है, यानी कि आपके सिग्नल एंड टेलीकॉम से रिलेटेड ही आपको पूछा जाएगा। उसके बाद आती है junior executive operation and BD में सिक्सटी क्वेश्चन सब में सेम होगा। Then sixty question यहाँ पे हिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवे पूछा जाएगा, DFCCIL की और इकोनॉमिक्स, मार्केटिंग, लॉजिकल यानी कि ऑपरेशन एंड बीडी में लगभग आपका तगड़ा सिलेबस होने वाला है। नेक्स्ट आप बात करें जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल में 60 क्वेश्चन सेम होगी। 60 क्वेश्चन यहाँ पर engineering drawing, measurement, work power, energy, heat, temperature, machine tools, equipment में आपकी जो क्वेश्चन है वो पूछे जाने वाली है। तो बस यही आपका सिलेबस है, होपफुली पता चल गया होगा। सिंपल में बताना चाहूँ, जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए आपको 60 क्वेश्चन जो है वो आपको तैयार करनी होगी। जैसे कि रेलवे आपने एनटीपीसी की तैयारी की, रेलवे ग्रुप डी की तैयारी की, बिल्कुल सेम प्रोसेस इसमें और सेम लेवल ही क्वेश्चन उसमें आने वाले हैं इस एग्जामिनेशन में भी। लेकिन यहाँ पर जो पार्ट टू सिक्सटी क्वेश्चन होगी वो आपकी बिल्कुल यहाँ से जो टेक्नीशियन एलपी टेक्नीशियन का एग्जाम्स हुआ था वही लेवल होगा टेक्नीशियन लेवल की। लेकिन यहाँ पे अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग यहाँ पर एग्जामिनेशन बढ़ाई गई है और एग्जाम्स होगा आपका पार्ट टू। तो देख लीजिएगा अपने पोस्ट के हिसाब से और उसी की लेवल की आपको तैयारी करनी है। अब तैयारी कैसे करनी है तो सिंपल है, आप पार्ट वन की तैयारी कहीं से भी कर सकते हैं, आपने किया है होपफुली। जनरल तैयारी आपकी प्रिपरेशन तो सबकी होगी, रेलवे एनटीपीसी वगैरह की, तो सिंपल है मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस यही सब देखना है। उसके बाद पार्ट टू की तैयारी अपने सिलेबस के अनुसार अपने प्रैक्टिकल और थ्योरी की बुक उठाइए, उसको बढ़िया से पढ़ डालिएगा, उसी से टोटल क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ पर और एक्स्ट्रा क्वेश्चन कहीं से भी नहीं पूछे जाएगी। तो बस यही सिलेबस और एग्जाम पैटर्न है आपका, होपफुली काफ़ी अच्छा समझ आ चुका होगा। फिर भी कहीं पर भी डाउट लगे आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह हेल्प के लिए एक और वीडियो मैं ले आऊँगा अगर ज़्यादा क्वेरी आती है तो। तो होपफुली वीडियो पसंद आई हो, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें, चैनल पे नहीं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।